नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर पर दोस्तों पस्थित हो दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महतोपूर्ण जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आज हम बात करेंगे कि अपना वेट गेन कैसे करें जहां दोस्तों अपना वजन हम कैसे बढ़ाएं बहुत सा जों का हम अगर अपने खाने पीने में खयाल रखें तो हमारा वेट सही रहेगा और बढ़ भी जाएगा यह हम आज आपको बताएंगे दोस्तों क्या खाना चाहिए what to eat to gain weight जिससे कि आपका वजन बढ़े और आप तंदुरूस्त नजर आएं दोस्तों लड़कों का या नोजवान लोगों का शरीर गठीला और तंदुरूस्त नजर आए तभी वह खुबसूरत नजर आते हैं और अच्छे और तंदुरूस्त सेहत मंद बोड़े पर आप पढ़ा पहन लीजिए वह आपको जचेगा चाहें एक सिंपल सी टीशर्ट ही क्यों नहों दोस्तों तो आए आज के हम इस वाइस ओवर में देखते हैं वजन कैसे बढ़ाएं दोस्तों इस भागम भाग से भरी जिंदगी में ज्यादा तर नजवान लोग अपनी सिहत का ख वजन प्राकृतिक रूप से बढ़ा लेंगे दोस्तों और कुछ ही दिनों में आप हठे कठे नजर आने लगेंगे वजन कैसे बढ़ाएं इसके लिए आप हमारे वियो को सुनते रहिए वजन बढ़ाने के लिए अंकुरित अनाज का उपयोग करें दोस्तों अंकुरित अ अच्छा सोर्स माना जाता है जिंक में जो पोशक तत्व होते हैं वह शारिरी कमजोरी को धूर करने के साथ साथ पुरुशों में नपुन सक्ता की समस्या को भी खत्म करते हैं और इनका उपयोग आपके मसल्स को मजबूत भी बनाता है तमाटर से वजन कैसे बढ़ाएं द दार्त एक नेचुरल केमिकल है यह केमिकल अपने एंटी ऑक्सिडेंट गुनों के लिए जाना जाता है यह प्रोस्टिट ग्रंथी फेफणों और पीट के कैंसर को खत्म करने की अदभुत शमता रखता है और साथ में आपके चेहरे की लालिमा और चमक को बढ़ाता है यह रोजाना एक टमाटर खा सकते हैं अप लहसुन का प्रयोग दोस्तों लहसुन का सेवन पुरुशों के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होता है लहसुन में इंटी बैक्टिरियल और इंटी वायरल तत्व पाये जाते हैं जो कि हमारी शारीरिक रोग प्रतिरोधक श दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए कद्दू का सेवन दोस्तों सुनने में थोड़ा अजीब जरूर लग रहा होगा लेकिन यह सच है कद्दू में और शक्ति के गुण भर पूर हैं विशेश्ट तोर पर लड़कों और पूरुशों के लिए बहुत फायदेमंद होता है इ इसके इनहीं गुणों की वज़ा से इसका नियमित सेवन करने से जीवन भर आपकी त्वाचा जवान बनी रहती है और बहुत से मेडिकल प्रोडक्ट्स में इसका इस्तेमाल भी होता है दोस्तों अंडे से वजन कैसे बढ़ें अगर आप अंडे खाते हैं तो इसे अपने नियमित डाइट में शामिल करें अंडा आपके मसल्स को मजबूत बनाने के लिए और शधी की तरह काम करता है इसमें अमीनो एसेड पाया जाता है और इसमें केल्शियम तथा अंडे के पीले भाग में प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है जो शरीर को ताकत्वर बनाता है यहिं एक प्रमुख कारण है जिसकी वजह से ज़्यादा तर लोग अंडे को अपने नाश्तरी में नियमित रूप से शामिल करते है स्वास्त रहने के लिए अनार का प्रियोग दोस्तों अपनी डाहिट में आनार का जूस नियमित रूप से शामिल करने से भी आपका ब antig करने और आपके शरीर में भून बनाने में मदद होती है और इसके अलावा भी कई तरह से आपके शरीर को स्वश्थ रखने में अनार एक महत्वपून भूमिका निभाता है इसलिए सब्धा हमें कम से कम एक बार अनार का जूस जरूर लें अब देखते हैं दोस्तों कि क्या कि खायें जिससे हमारा वजन बढ़्े स्वस्थ रहने के लिए शिमला मिर्च का उपयोग दोस्तों शिमला मिरच में भी काफी प्रभभाव शाली गुण होते हैं जो इंसान के शरीर को स्वस्थ रखने में मदद करते हैं एक रिसर्च कह अनुसार लाल सिमला मिर्च में ओरेंच जूस के मुकाबले तीन गुना जादा विटामिन C पाया जाता है साइन्टिस्ट की माने तो शिमला मिर्च में फ्लेवनोइज जी हाँ फ्लेवनोइज के गुण भी मौजूद रहते हैं और फ्लेवोनुइड्स तत्त मर्दों को सेहत मन्द रखने में एक आहम भुमिका निभाता है और लाल शीमला मेर्च फ्लेवोनुइड्स लेने के लिए एक बढ़ियाँ शुरूत है दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए सोया का उप्योग किया जा सकता है और ज्यादा तर हिल्थ टॉनिक प्रोडक्ट में आप लोगों को सोया प्रोटीन का भर पूर इस्तेमाल किया जाता है या आपकी बोडी में कोलेस्ट्रोल की मातरा को भी कंट्रोल करके रखता है रोजाना 20-25 ग्राम सोया का सेवन करना आपके शरीर में कोलेस्ट्रोल को कंट्रोल कर सकता है ज्यादा तर बजार में जो हेल्थ केयर प्रोडक्ट है या वजन बढ़ाने वाली दवाईया या पाउडर मिलते हैं उनमें सोया पाउडर का भर पूर इस्तेमाल किया जाता है कई बड़ी बेडिंग पाउडर जो ज़्यादा तर जीमों में बिखते हुए देखे जा सकते हैं उनमें सोया प्रोटीन का ही इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों ड्राइफ फ्रूट्स ड्राइफ फ्रूट्स स्वस्त रहने का एक सबसे बेहतर विकल्प है ड्राइफ फ्रूट्स में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है और पूरूशों को ड्राइफ फ्रूट्स का सेवन नियमित रूप से करना चाहिए फिर चाहें आप इन दूरबलता भी दूर होती है दोस्तों और साथ में दिमाग भी तेज होता है ड्राइफ रूट्स में रोक प्रति रोधक शमता भी अधिक होती है दोस्तों जो आपकी बिमारियों को दूर भगाने में काफी मदद करती है इसलिए हो सके तो ड्राइफ रूट्स का नियमित बचिता वजन बढ़ाने के लिए आम और पपीता दोस्तों आम और पपीते में विटामिन-ए भरपूर मात्रा में पाया जाता है और आम में अमीनु एसिड विटामिन सी विटामिन ए आइरmi कैल्षियम पॉटास्यम और इसके अलावा भी कई और तत्व जैसे विटामिन बी और तमाम एंटी ऑक्सिडेंट तत्व मजूद रहते हैं अगर हो सके तो सुबह नाश्टे के समय आप पपीता जरूर खाएं और दो पहर के भूजन के बाद आम खाना ठीक रहता है पपीता एक फ्रूट है जिसका सिवन आप बारहू महीने कर सकते हैं दोस्तों अब वजन बढ़ाने के लिए लो फैट डेरी प्रोड़क्ट दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए आप सबसे बेहतर उपायों में से एक लो फैट डेरी प्रोड़क्ट जैसे कि दूध दही चांच और मक्षन इन सभी चीजों में प चीजों में कैल्शियम विटामिन जैसे जरूरी पोशक ततों मुझूद रहते हैं इसके अलावा इन में कार्बोहाइट्रेट और विटामिन डी भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है दोस्तों जिससे आपकी मानस्पेश्यों को मजबूती मिलती है वजन बढ़ाने के लिए मुफ़ली एक बेहतर और सस्ता उपाय भी है मुफ़ली में जिंक की मात्रा भर पूर पाया जाती है और इसमें अमीनो एसीड भी पाया जाता है यह अमीनो एसीड मर्दों के लिए बहुत फायदेमंद सावित होता है और इसके सेवन से शारीरी दूरबलता भी दोस्तों और इसके साथ सबसे बढ़िया एक जो सुरोत है दोस्तों और वो हमारे घर में भी होता है आपके पास चना हो अगर या गेहूं हो सोयाबीन हो जिन में प्रोटीन होता है इन सारे अनाजों को आप रात को भी गो दीजिए जब यह फूल करके सुबह अच्छे धंग करता है और और इजलि होता है आपकी कई सारी बीमारीयों को भी झूमतर कर देता है और आपका वेट भी सही हो जाता है दोस्तों और जल्यक्त कहुंदा करना कि आपको चनल लाईए उसके साथ सोयाबीन लाइए और गेहूं इनको भी गो दीजी साथ सुबह जब यह अंकू लग सकते हूं उस पर और उसका सेवन कीजिए आपका वेट इजिली गेन हो जाएगा दोस्तों तो देखा आपने कि आज हमने जो भी प्रोडक्ट से लाए थे यानि कि जो भी फाल फूर्ट्स जिन भी चीजों का सेलेक्शन हमने किया था इसमें दोस्तों इस एपिसोड में वो वेट गेन करने के लिए थे और किस प्रकार से उसका इस्तेमाल करना है तो हमारा वेट गेन होगा यह हमने आपको आज बताया अगली कड़ी में हम जुड़ेंगे आप सभी से कुछ एक और महतुपूर्ण जानकारियों को लेकर गे दोस्तों तब तक के लिए हमें आग गया दिजे धन्यवाद नमस्कार